नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री प्रैक्टिस सेट पेपर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपके लिए 1200 क्वेश्चंस की MCQ पीडीएफ दे दी है पॉलिटी की, डाउनलोड कर लीजिएगा लिंक पर क्लिक करके, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद के मामलों को किसको प्रस्तुत किया जाता है? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जब निर्वाचन होता है, अगर विवाद की स्थिति बनती है तो इन मामलों को कौन देखता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद की स्थिति को सुलझाने का काम भारत का उच्चतम न्यायालय करता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संसद के दोनों संयुक्त बैठक की अध्यक्षता जो है सदन की लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ऑप्शन नंबर डी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी शर्त भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है इनमें से? अगर आपको भारत की नागरिकता प्राप्त करनी है तो इनमें से कौन सी शर्त नहीं है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा भारत में नागरिकता प्राप्त करने के लिए संपत्ति स्वामित्व का होना काफी नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है संपत्ति स्वामित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर सन 2000 को हुआ था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा 15 नवंबर सन 2000। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं? राइट आंसर क्या है? हमारे संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से प्रेरित हैं? तो ये अमेरिका के संविधान से प्रेरित हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के नागरिकों को कितने प्रकार की नागरिकता प्राप्त है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो भारत के नागरिकों को ऑप्शन नंबर एक प्रकार की नागरिकता, एकल नागरिकता प्रदान है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एकल नागरिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सॉलिसिटर जनरल कौन होता है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो भारत का सॉलिसिटर जनरल जो है प्रशासनिक अधिकारी है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, प्रशासनिक अधिकारी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त होता है? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीति आयोग किस क्षेत्र में काम करता है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो नीति आयोग भारतीय अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए काम करता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी होती है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी योजना आयोग की होती है। राइट आंसर हो जाएगा योजना आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा?
तो लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष जो है राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है? क्या उत्तर हो जाएगा? भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ऑप्शन नंबर बी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रधानमंत्री कैसे बनते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो भारत के प्रधानमंत्री को नियुक्त किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक कौन आसीन रहा? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री पद पर सर्वाधिक समय तक आसीन रहे। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है किसमें? क्या उत्तर हो जाएगा? तो भारत में वैध प्रभुसत्ता संविधान में निहित है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकार में संशोधन करने का अधिकार दिया? क्या उत्तर हो जाएगा? तो केशवानंद भारती वाद में संविधान को मौलिक अधिकार में संशोधन करने का अधिकार दिया। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके लिए मुख्य लेखाकार परीक्षक का काम करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है संघ तथा राज्य सरकार के लिए मुख्य लेखाकार तथा लेखा परीक्षक के रूप में काम करता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखा परीक्षण का मुख्य उद्देश्य, लेखा परीक्षण का मुख्य उद्देश्य किसके व्यय पर नियंत्रण करना होता है? तो लेखा परीक्षक का मुख्य उद्देश्य जो है कार्यपालिका के व्यय पर नियंत्रण करना होता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? तो सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अखिल भारतीय सेवा का गठन कौन कर सकता है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो अखिल भारतीय सेवा का गठन संसद करती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय पुलिस सेवा का प्रशिक्षण कहां होता है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो भारतीय पुलिस सेवा का प्रशिक्षण हैदराबाद में होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए।
तो भारत में योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष Pandit Jawaharlal Nehru, option number A यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की निर्वाचन पद्धति किस देश के निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो भारत की निर्वाचन पद्धति ब्रिटेन की निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। प्रश्न है आपके सामने, निर्वाचित आयुक्त की सेवा शर्त तथा कार्यकाल निश्चित कौन करता है? निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्त तथा कार्यकाल कौन निश्चित करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये सब संविधान में पता चलता है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? क्या उत्तर हो जाएगा? पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में हुई थी, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय कौन सा है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय इलाहाबाद उच्च न्यायालय है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है इलाहाबाद उच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कितने उच्च न्यायालयों की आधिकारिकता, भारत में कितने उच्च न्यायालयों की आधिकारिकता एक से अधिक राज्यों में है? तो एक से अधिक राज्यों में तीन उच्च न्यायालयों की आधिकारिकता है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान इनमें से किसमें है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान इनमें सभी है, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, जनपद एवं सत्र न्यायालय, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। तो मध्य प्रदेश में पहले मुख्यमंत्री Pandit Ravishankar Shukla, option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, पंडित रविशंकर शुक्ल थे। तो दोस्तों ये था आपका पॉलिटी का प्रैक्टिस सेट पेपर। उम्मीद करता हूं कि आपने अच्छे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 1200 क्वेश्चंस की पॉलिटी की पीडीएफ है, लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न हैं, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर लीजिएगा, जिससे रोज के वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सकें। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।